कौन है ये उस औरत का पती हाजिर करो कि इवा मैं आपको नहीं पैचानती मैंने पहले आपको देखा तक नहीं और मेरा नाम रेवा नहीं है तुम मेरी पत्नी हो आपसे कोई भूल हो रही है मेरी तो शादी भी नहीं हुई बल्कि मेरा आपसे ना तो कोई रिष्टा है और नाहीं कोई संबंध इस इंसान को कोई ब्रह्म हुआ है मेरी इनके साथ शादी नहीं हुई यह मेरी पत्नी है रेव आप भी वैसे ही है कोई सुन्दर स्थ्री को द मुझे लगता है यहीज का पती है हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है लेकिन पता कैसे चलेगा चलो सुनते हो जी कौन हो किसे बुला रही हो मैं रेवा आपकी रेवा रेवा लेकिन मैं तुम्हें नहीं पहचानता आपकी पत्नी रेवा तुमसे कुछ भूल हो रही है मेरी शादी नहीं हुई यह क्या कह रहे हैं यह भी सच कि जवान आदमी को देखकर सभी इस तुरियां उसे अपना पती बनाना चाहती है तो क्या तुम मुझे नहीं पहचानते रेवा तुझे नहीं पहचानूंगा अरे तेरे असपर्शे तेरी सांस से तेरे दिल की धड़कन से तुझे पहचानता हो तो फिर ऐसा क्यों कह रहे थे यहीं अगर मैं पूछूं कि तुमने ऐसा क्यों किया महकाली की पूझा करके अंधि विश्वास की चलते बली देना चाहते हैं ये लोग आपकी और मेरी बली द दाने वाली है रिवा तुम अभी भी वैसे ही भोली और पगली हो हम दोनों की मौत एक साथ हो जाए इससे अच्छा और क्या होगा ना ऐसा मत बोलिये यहीं बत्तिश लक्ष्ण से इसका पती है ऐसी जोड़ी बली के लिए कोई और नहीं मिलेगी जाओ तेयारी करो मा तू तो जन्म देती है करता तू है धरता तू ही है तेरी मर्जिक के बीना कुछ नहीं होता मा इन्हें पता नहीं कि माताजी भोग से नहीं कोग भरके खुश होती है इन्हें सत्बुद्धी दो मा ये बेचारे तो ये नहीं समझते कि निर्दोश की जान लेंगे तो पा जै आदी शक्ति, मा जै आदी शक्ति, अखन व्रमाद निवाया, अखन व्रमाद निवाया, प्रत्मे पंध जमा, ओम जयों जयों मा जग्रम्मे रुतिया दो स्वरूप, सिवशक्ति जानू, मा शिवशक्ति जानू, प्रम्मा गडपति गाओ, मैं गाओ मेरी माँ, ओम जयों जयों मा जग्रम्मे त्रगिया तीन सरूप, त्रिववन में बैठे, मा त्रिववन में बैठे, दया से है त्रिवेनी, तू त्रिवेनी मा ओम जयों जयों मा जग्रम्मे चौथी चतुरा रूप, माहलक्ष्मी माता चार्भुजा चहुदीशा प्रगटी दक्षिण में, ओम जयों जयों मा जग्रम्मे पंचम पंच रुशी, पंचम गुण सारे, पंच तत्व जा सोहेरे, पंच तत्व में ओम जयों जयों मा जग्रम्मे शक्तितु नारायन महिसा सुर मारा नर नारी के रूप में व्यापी सब में मा ओम जयों जयों मा जग्रम्मे सब्त मी सब्त पताल सावेत्री संध्या गौगंगा गायत्री कौरी गिर्जामा ओम जयों जयों मा जग्रम्मे अस्ट मी अस्ट भुजा में आई आनंद मा मा आई आनंद मा सुर नर मुनिवर जन्मे देव देत्यों में ओम जयों जयों मा जग्रम्मे नो में नो कुल नाग से वे ना दुरगा मा से वे ना दुरगा नो रात्री का पूजन शिवरात्री का अरचन करतें सब घर में ओम जयों जयों मा जग्रम्मे आई दस अवतार जय विजया दश्मी आई जय विजया दश्मी नाम निराम रमाया रावन मा रामा ओम जयों जयों मा जकदंबे एका दश्मी गया रहा का त्याय निका मा काम दुरगा काली का शामा दुरुगा me ओम जयों जयों मा जकदंबे बारा में बाला रुप बहुचरे अम्बा बहुचरे अम्बा पटुक भैरब सोहे काल भैरब सोहे तेरे है तुझ में ओम जयों जयों माजग दंबे तेरह तुझ सारूप तू तारिणी माता ब्रह्मा वेष्णु सदासिव गुण तेरे गाता ओम जयों जयों माजग दंबे चौदा में चौदा रुप चंडी चा मुंडा माजग दंबे तया द्रेश्टि तुम डालूं चतुराई तुम दोमा सिह वाही निमाता ओम जयों जयों माजग दंबे पूनब का कभभार असन मा करुणा असन लों मा करुणा वसीस्ट देव बखाने मारिकन देव बखाने गाये शुब कविता ओम जयों जयों माजग दंबे संबत सोलह जान सोलह तिथि भावे संबत सोलह प्रगटा लेनेने कीरे ओम जयों जयों माजग दंबे अबावती नगरी अरुपावती नगरी अरुपावती नगरी सोलह सहत जह सोले शमा करो गारी ओम जयों जयों माजग दंबे शिव शक्ति की आरति जो मन से गाए कहे शिवानत स्वामी सुख संपति पावे वो कैलाश जाए मां अंबा दुख हरती को जयों, जयों जयों माजग दंबी ओम जयो जयो मा जग दम्जिट यह बांज मंदिर में कैसे आ गए मंदिर में यह अप्शबुन बांज गोर कल्यूग है आ गई कल मुही अरे बांज बाहर निकल मंदिर वाले को इसे रोकना चाहिए मा का दुआर तो सब के लिए खुला है सभी मा की संतान हैं मा की बात करने से पहले अरे कुछ तो सोचो यह मंदिर बनाने वाला जसराज भी बेयावलाद था उसके घर में भी अंधेरा था मा अंबा का मंदिर उसने बनवाया और मा की कृपा से उसके घर में कुल दीपक जिन मा अरे वो तो माता का भग था पुजारी जी और इसका पती सोम अरे वो इंसान नहीं है जानवर है जानवर पुजारी जी पत्थर है बिल्कुल पत्थर एकडम नास्तिक जैयम्बे जगदंबा की लिला कौन जान सकता है आरे वा पूजा कर ले अरे ऐसे हिम्मत मताद जा आज भी सुमा भाई नहीं आए महाराज वे तो जानता हूँ बहन के सुमा भाई नास्तिक है परंतु अपनी सेवा और भक्ती से उस नास्तिक में भी तू आस्ता जगा सकती है पारस का हाथ लगने से पत्थर भी कंचन बन जाता है और एक दिन तू इस मा के मंदिर में पूजा करने सुमा भाई के साथ आएगी मा तो दैयालू है, हजार हाथ वाली है, जगा जन्नी है और बेहन, दुख बिना सुक नहीं है और उसकी मर्जी के बिना तो एक पत्ता भी नहीं हिल सकता आउ बेहन, अहां, चल, पूजा कर लो सक्क्रादया सुरागरा निहते ति वीरे तस्मिंदुराख्मनि शुदारि वलेचा देड्या ताम्तुष्टुभू प्रणति नंगा सिरोध दाउसा वाग्वी प्रमस्व पुलको दमचारु देहा देड्यायाता दमिदंदगा दात्म शक्त्या वीशेषदेव गडशातितमुह मूर्थ्या तामंदिकामा खिलदेव महस्री पूर्जां भाठ्यानतात्म विदद्दातु शुवानिताना देड्येत्मताहरति वीतिमशेषजन्तो वाठ्यित्मतामति मतीव शुवान्ददाती दारिज्यदूख भयहारि निकात्व दन्या थरोपकार रकलनाय सदार्द चित्ता ए सोमा ये परसाद ले और ये कुंकु भी किसका है ले ले मैंने मननत मांगी है कि तेरी दुश्री शादी होगी ना तो मैं पांच उपवास रखूंगा तो ये परसाद ले और कुंकु भी ले ले तेरी इच्छा पुरी हो जाएगी भीखा आजकल तेरी बातों से बोर हो जाता हूं मैं क्या तू भी नाश्टिकों जैसी बाते करता है अरे भाई तू परसाद खा ले तो तेरे घर में जूला बंदेगा अरे रेवा ने माता जी की भक्ति के लिए क्या नहीं किया क्या क्या नहीं जहला ये सब अंध विश्वास के सिवा कुछ नहीं है फैक दे प्रसाद फैक दे तू सब भी अंध विश्वासी हो अरे भीखा अपनी पत्नी को छोड़ कर एक बच्चे के लिए दूसरी शादी करूँ अरे लानत है तुझ पर लानत है अरे लानत तो तुझ पर है कि शादी को दस साल हो गए अरभी तक तेरे घर में जूला नहीं बंदा तो तेरे कहने से एक के होते वे घर में दूसरी ले आओं अरे तुने कहावत तो सुनी होगी न कि एक से भले दो अरे मैं तो कहता हूँ तो दूसरी बार घोडी पर चड़ जा मैं तो इतना समस्ता हूँ कि भगवान बहरा है अरे बहरा नहीं बलकि है ही नहीं ये तो वही बात हुई कि अपने कुए में ही पानी नहीं है तो भीखा ये क्या अरे जहां दिखाना है वहां जोड दिखाना, मर्द तो वह कहलाता जिसके घर में संतान होती है, ये तो वही बात हुई कि मिट्टी का घड़ा वो भी बिना पानी का अरे मा क्या, भगवान खुद भी आ जाए ना, तो भी नहीं छोड़ू भगवान करे, तेरे बेटे की उमर सो साल की हो, घर में बरकत हो और लक्ष्मी का घर में वास हो पर बेटी मा, ऐसे उदास क्यों हो गई? मा, ये बच्चा आ गया, उस खुशी में सब कुछ भूल गए भाई, तेरे प्रेम की कोई सीमा नहीं इतना प्यार देखके दिल भराता है, मा, मैं चलती हूँ अरे बैट तो सही, अभी तेरी भावी आ जाएगी इस दूज के चांद को देखने के लिए अरे मामा का घर कहाँ, दिया जले वहाँ मामा का घर कहाँ, दिया जलता है वहाँ तेरी शादी को दस साल हो गए, पर कुछ नहीं हो सकता जादू तो ना किया, सादू संतों के पास गए, पर कुछ नहीं हुआ सब ने कह दिया कि कुछ नहीं हो सकता उस बांच का साया ना पड़े, इसलिए तेरी जच्की यहाँ नहीं करवाई ला ला, मेरे पोते को ला, नजर उतार दूँ ला, देखो, मेरे बच्चा कैसे सूख गया है उस कलमुई का नाम क्या लिया, सूख के आदा हो गया मेरा बच्चा मा, आप रेवा को मत को सो, मैंने आपकी बात नहीं मानी और रेवा से शादी कर ली इसलिए आप ऐसा कह रहे हूँ न, ऐसा मत को हूँ मा अरे वो सब बाते छोड़, ये सब तो मैं अपने इस बच्चे के मोह में बोल रही हूँ और मूल धन से ब्यास किसे प्यारा नहीं होता, ले बेटा, संबल के जाना हाँ नहीं तो इस बाँच ने देख लिया न, तो छोड़े को नजर लग जाएगी, जा अब जा अपना तो करम ही फूटा है, इस बाँच के साथ रहना पड़ रहा है, अभी वी दूसरी शादी कर लो न, तो सब अच्चा होगा एक बार जो चोर कहला गया, हर बार वो चोर ही कहलाता है, अगर हवलदार चोरी करे तो वो हवलदार ही कहलाएगा अगर दूसरी शादी से भी बच्चा ना हो, तो तुम उसे भी कोसोगी अरे लड़के के कसूर को कोई नहीं देखता, सही कह रहा हूँ न अरे रेभा, रो रही हो, मत रो, ऐसे मोती जैसे आंसू, खरा मत करो और देखो, मैंने तो तुम से कोई शिकायत नहीं की न, और करूँगा भी में पर ये सब नहीं सहा जाता, बिल्कुल नहीं सहा जाता, तुमारी मा और बहन ये सोचती हैं कि इसका उपाए नहीं सुनना मुझे उपाए अब चल, खाने का समय हो गया अरे रख देना, इस काने को खाने की काहे की चिंता क्यों? अरे, तुझे देखता हूँ तो दिल में भूचाल आने लगता है फिर पेट की चिंता किसे होगी? अरे, वो सब छोड़, दिन भर मेहनत करता है चल, अब दो रोटी खा ले किसे तुझे? अरे, चल, चल चल, चल, मेरे बैलो की जोड़ी अरे, क्या बात है, क्या जोड़ी है तुमारी अरे, चल, चल, मेरी जान, चल चल, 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 खीच ले, खीच ले, लगा जोर अरे, मेरे बैलो की जोड़ी तेरे टककर के कोई बैल ही नहीं है पूरे दुनिया में चल अरे ओ भी काका यह आपकी रोजवाली मालगाड़ी आ गई लाल सिगनल दिखाओ देखो खाना लेकर आई है आहा काना मैं तो ठहरा शिव का पुजारी अरे वो तो काना की बांसुरी थी जिसके पीछे रादा एक, दो, तीन, चार, पाच, एक, दो, तीन, चार, पाच, छे, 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 छोकरी को जन्यवाली ने छोकरा ना जन्मारे लो चे, छे, छे, छोकरी को जन्यवाली ने छोकरा ना जन्मारे लो अरे, मेरी रोटियां बनाने वाली ने पाराठा ना बेलारे लो छे छे छोकरी को जन्ने वाली ने छोकरा ना जन मारे लोग मेरी मेरी तुम मेरी सगी नानत के भाई जवाब मेरा लेते जाना मेरी मेरी तुम मेरी सगी नानत के भाई जवाब मेरा लेते जाना मेरे, मेरे, तु मेरे संगिनानद के भाई जवाब मेरा लेते जाना, मेरा लेते जाना, अरुमा लेते जाना जानकर जो तीशी ने ऐसा बोला कि तेरे नसिप में छोड़ा नई बोल मेरे भाई अरे भाई नई घरवाला बोल घरवाला जानकर जो तीशी ने ऐसा बोला कि तेरे नसिप में छोड़ा नई तो फिर छेच डब्बे किये रेल गाड़ी कैसे आंगन में टक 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 अटक गई तो फिर छेच डब्बे किये रेल गाड़ी कैसे आंगन में अटक गई रगुपति रागब राजा राम पती तपावन ये विखाराम भजमन रे तू भीकाराम भीकाराम तेरे नसी में काँचे ये विखाराम रगुपति रागब राजा राम पती तपावन ये विखाराम भजन मैं तो भूनी पड़ी रे भई आज जुना होने कि थी वो हुई अरे रे बली भीकाराम को जोरू ये चूट की नावरी रे लोग बोल्स ये वर राम चंद्र की जैना बोले तो रहे एक मुपेले ये ये मा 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 मेरे रे आंगने बाबा दूना उरे मेरे रे आंगने बाबा दूना उरे ये गुन्ने की बात है खोटी यो ही रातों के जागिरे कर्मी को हीरा मिले और कर्मी को पत्थर तेरे नसीब के पहिये में पड़े पंधरा सो छेद नसीब मा छेद भराओ मेरे भाई दूसरी वीवी ले आओ जट भाई नसीब में छेद भराओ जट ले आओ ले आओ के भी का तुने उल्टा एक है घोटा चार पाच तीन दो एक एक सर बासर तैसर चौसर के भी का तुने उल्टा एक है घोटा के बारा अक्षर ना पढ़ा रे लोग तुने पकड़ा मेरा हाथ कौन कौन डाली मैं समझ नहीं पा रहा हूं यह सपना है कि सच है अब तुमारा हाथ छोड़ूंगा नहीं अपने केहते हैं ना कि एक बार हाथ पकड़ा तो फिर कभी नहीं छोड़ा माटी मिले उंगली पकड़ाई तो गले पुड़ने लगा चलूट नवी तो दुसरे हाथ की दूंगी ना तो लखवा मार जाएगा हां कहां गई कहां गई ओ माँ ओ माँ डॉली तु कहां जाएगी पहले तेरे साथ चंद्री में साथ पेरे फेर कर तुझे घर में नहीं बिठाया तो मेरा नाम भी भीखा मारवाडी नहीं मेरी मा गोंपी तेरी और मेरी शादी ना करा दे तो कहना लगा ही आपनी मांसे जाके कहुंगा मा डपने में मुझे माता जी ने आ कि होगा दोी मांता जी नी ओर मुझे मुझे के शादी करेगा अब सफ्जाद कि अपनी मां से कहना कि सागुन का सामान और श्रीपल लेकर उसके घर जाए और शादी का रिष्टा पका करें तभी तेरे घर देटा होगा। अरे कल मुए तुझे सपने भी सच नहीं आते इस घर में छे चे लड़किया हैं बेचरी बहु गर में बैठी है तो भी तुझे दूसरी शादी करनी है मा उसे क्या हुआ इच्छात और सकती है ना मा डूब मा डूब छे लड़कियों का बाप हो गया तो भी तुझे संटोश तो सोचो अगर मेरे बाबुजी पांचमी शादी नहीं करते तो मैंने तुम्हारी लाज रखी ना तो मेरी लाज नहीं रखेंगी क्या बेटा ही पैदा करने की क्या जोत है तो जर्रत की बात करती है डोली लेके जाएगा भीका देख मा घर में छे लड़की आए ना एक लड़का भी चाहिए ना तो लड़का भी हो जाएगा इसलिए तो सपना आया है ए भीकटा तुझे सच्चे में सपना आया था ना तो ठीक है पर पहले मैं भक्त से पूछूँगी किस से मा के भक्त से टा सुनो ना रास्ता लंबा है और तुम नारी हो सुकोमल सी रास्ते में अकेले ठक जाओगी भीखा समझ रही हो तेरे इरादे मेरे रास्ते के बीच मता ना मैं कहां तुमारे रास्ते के बीच में आ मैं तो तुमारी हाथ की रेखाओं के बीच में मैं हूँ ए भीखडा तुझे अच्छाना की हाथ का ध्यान के से आया माता जी ने सपने में आकर कहा कि तेरी शादी पदमिनी के साथ होगी और तेरे घर बेटा पैदा होगा मेरी मा है ना वह बैगा से पूछने जा रही है और सगुन का सामान रोषिर्पन लेकर तेरे पिदाजी को दे देगी और उसके बाद हम दोनों के शादी बैगा ने तो एक बार मेरी शादी सोमा के साथ खुद करवाई थी अरे सुमा तो नास्तिक इसमें बैगा क्या करेगा अरे जब हम दोनों राजी हो जातों अरे मिया मेरे साथ है उपरवाला पराई बहु बेटियों को छेड़ते वे शर्म नहीं आती तुम्हें मुझे क्या पता था कि उपरवाला ये है नाश्तिक लोगों को कैसे देवी को मानते ही नहीं अब मां ही देखेगी कि दुम्हें अब तुझे नहीं नहीं वजानी है तो मुझे सब जाने दे समान सबाल भी को आप मैं भी तीरी जैसी हूं गरीब की बेटी बगवान कब सूप माथ रहा होगा तब रहे गई होगी एक स्त्री नहीं तो मुसीबत, दुख, चिंता, नींदा जैसे शब्ट सर्फ नारी के लिए नहीं होते मा, ऐसी परिक्षा क्या मेरा नसिब लिखते-लिखते विधाता की स्याई खत्म हो गई थी कि मेरे कर्म का कागज कूरा ही रह गया पर ठीक है, पांचाती जा आगात, बरसाती जा वज्रगात, देती जा दुख पर फिर भी, मैं नहीं रोऊंगी, अंत में तु ही रोएगी अरे बहु तु कहां चली गई, खाना बन गया, मेरा सामान लाई अरे पूछ रही हूं कहां मर गई मा, मैं यहीं हूँ अभी तक गाय को नहीं नहीं लाया, अरे कहती हूँ बस तुसे बच्चरे का ध्यान रखा कर यह दिन देखने के लिए, आपके लिए मैंने क्या नहीं किया तो मेरे पर उपकार किया क्या, अरे सुन, घर साफ कर ले, पानी बर लेना, फिर कोई और काम कर लेना अ, और हा पीर मेरे पाउ दबा देना, और फिर सुबर जल्दे उठना, किसतरा की भू मिली है क्या हे गोमती क्याता मेरे साथ चलती है क्या, कहा बह राइगी के पास, बह राइगी पास हां, मेरे भी काकी दूसरी चादी के बारे में पूछना है तुझे भी सोमा के लिए पूछना है तो चल हाँ चलना मा मैं भी आओं हाँ चलो कि ओम हिम्क्रिम्चा मुंडाय विच्चे जै महाकाली जै भद्रकाली ओम ओम जै माकाली मेरा काम मा का होकुम सुनना और उसे पूरा करना पर तुझे क्या दुख है ए बैगा एले मेरी मा आए ना तो तुझे सिर्फ सिरह लाना है और हां कैदेनी है नहीं हो सकता नहीं हो सकता जूट नहीं बोल सकता मैं तो मा की भवुत उड़ाता हूं और सिर्फ मा का होकुम सुनता हूं ऐसा उल्टा काम करूंगा त दूर करते हैं तो फिर तेरे पेट में क्यों दर्द हो रहा है यह ले ले सकता नहीं ले सकता ऐसा जूटा काम नहीं कर सकता ऐसा बोलने वाला कल्यूक में तू अकेला ही है अरे लिए बिना कोई काम करता है क्या और लेके काम करेगा तो काम पक्का होगा मेरी माँ और पूछे कि बेटा कैसे होगा तो तुझे कहना है कि दूश्री शादी करके होगा और मेरी मार तुसे पूछे कि शादी किसके साथ तो तुझे कहना डॉली के साथ समझ गया तो यह ले लगता मेरी माह आ गई और साथ में होड़ते भी है मुझे अब जाना होगा किसे जाना होगा अरे इसे नहीं मुझे लगता है शलक्ते बेका भाई प्रणाम कुछ सवाल पुछने हैं पुछो भीके को बेटा में हैं तो करवा दो दूसरी शादी जो उसका हुक्म है और सुंता हुं किसका हुक्म च उसी का नाम तुने सुना सोमा अगर दूसरी शादी का ले तो घर में बेटा होगा पर डाली शादी के लिए राजी होगी हां डाली के बेटा होगा हां सोमा शादी के लिए राजी होगा हां उसे दूसरी से लड़का होगा हां आप तो सिखाया हुआ बोल रहे हैं ना सिखाय माता का हुकुमें अब जा तुम लोग कि आ pressing कि मा औहां डूंनर माथ है कहा गे थे तुम लोग कैप यह सिर्वा से पूछ रैवाpine से रा बैगैं ne किया कहा कि क्यों मा espírit तुम तो जानती हो मैं यह सब नहीं मानता पर बोलो, तुम्हारी माता के आशिश का व्यापार करने वाला बैगा क्या बोला? क्यों कुछ बोलती क्यों नहीं? मैं बताती हूँ, बैडागे ने बबूत और माता का आदेश सुनाया कि सोमा भई दूसरी शादी करेगा तो ही बेटा होगा अरे मा, दूसरी के तेल से दिया जला के उजाला क्यों करना? रेवा के रहते दूसरी शादी करके मुझे अपना तीन जनम नहीं बिगाड़ना है रेवा, खबरदार जो माता के मंदर या बूआ के पास गई तो, समझी? ऐसे माता जी के आदेश का निरादर करके बाहर चले जाएंगे, तो माता जी का अपमान होगा, सुनो ना? मैं जिन्दगी भर सुनता ही आया हूँ रेवा, तुम्हारे लिए तुझे रेवा के सिवा कुछ दिखता ही नहीं? हकीकत है तो रेवा है, और हवा में बात करना श्रधा की पूछ पकड़ना है किसी पता, मेरे सोमा पर तुने क्या जादू किया है? मा, मैं क्या करूँ? क्यों? यमना ने भीका के लिए कहा हो सुनी नहीं? अगर सोमा का भला चाथी है, तो जाके कुवें में कुछ और अगर सिदे-सिदे नहीं मानी ना, तो खाने में जहर दे दूगी तुझे नहीं, अपने सोमा को मा, फिर तु कहती रहना, बेटा तो पैदा नहीं कर सकी, तो सास ने अपने बेटे को मार दिया अगर तुझे सोमा को जिन्दा देखना है, तो कहती हूँ कि तो अपना मूँ काला कर, और सतियों के चड़ जा चिता पर यमना बही, ओ यमना बही आओ आओ यमना बहें, ये लो, सवा रुपया और स्रीफल क्यों घर में बेटा पैदा हुआ? ना ना, ये तो दूसरी बात है, तुमसे कुछ मांगने आई हूँ, ना मत कहना इस उमर में मेरे लिए रिष्टा? तुम्हारे लिए नहीं, तुम्हारी बेटी डाली के लिए, मेरे बीके के लिए मांगने आई हूँ गोमती, डाली से तो मुझे पूछना पड़ेगा, तुम ऐसे ही मांग करोगी ऐसे ही नहीं मांग रही हूँ, मैं बेगे से पूछ कर आ रही हूँ माता का हुकम है कि भीका से शादी करेगी तो राज करेगी राज ये डाली किसी बीजवर से शादी नहीं करेगी वो भीखालाल तो मेरे लिए काका जैसा है अरे चुपकर सास की थोड़ी तो इज़द कर और बेगे का कहना है कि सो मा भी अगर रेवा को छोड़के दुसरी शादी करेगा तो मा उसे बेटा देगी बेटा और तू राज करेगी राज तुम मेरी बात मान क्यों नहीं लेते तुम्हारी बात मैं न मानो बोलो रेवा क्या बात है तुम दूसरी शादी क्यों नहीं कर लेते रेवा कि तुम उससे नाराज हो या ममता के लिए तुम ऐसा कह रही हो ना पर मा के बैगे ने ऐसा कहा है कि नहीं सुननी ऐसे अन्द विश्वास की बात वन्ष के मोह में अपने दिल की रानी को छोड़ने के बात मैं नहीं मानता अरे ऐसे स्वर्ग के लिए तो सारी आशाएं छोड़ सकता हूं मुझे शुरद्दा है कि माता जी तुम्हारी वंश्वेल देखो रेवा अपनी माता जी से जाके कहना कि सोमा को संतान नहीं सिर्फ प्यार चाहिए और वो भी रेवा का पर मेरी बात तो सुने देखो रेवा आज के बाद अंबा मा और मेरी मा की बात नहीं करना भले ही खा मा अंबा मा इनके कहने पर ध्यान मत देना मा जो तुम्हारा प्रकॉप हुआ तो ये घर खेश सब बर्बाद हो जाएंगे इस सब का कारण मैं ही हूँ मा मैं क्या करूँ इसका इसका एक ही रास्ता है मा राश्री मा जग्लंबा मैं जानती हूँ कि आत्मात्या करने वालों पर तो क्रोधित होती है पर जब तक मैं जिन्दा हूँ तब तक सुमा दूसरे शादी नहीं रहेगा और इसका का कर दीए हूँ मा, बैगा की दी हुई आज्ञा का आनादर कैसे हो सकता है? तुझे क्रोधित करूं तो, तो सोमा के घर का नुकसान होगा. मा, मुझे अपनी गोद में समा लेना, अशिर्वात देना मुझे. जै जगदंबे, जै शक्ति, जै अम्बे. मुझे क्रोहा ऩ। रेवा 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 ये तुमने क्यों किया रेवा रेवा तुम नहीं रेवा ये तुमने क्यों किया क्यों किया तुमने तो और क्या करती नहीं रेवा तुम्हें जो करना है वो करो पर मुझे अकेला छोड़के मच्छा नहीं तुम्हारे बिने में चीते जी भर चाओगा रेवा तुम्हारे दिल में मेरे लिए मान प्यार है नहीं हां नाथ अप्रमपार रेवा कसम खा कि अब अब ऐसा कभी नहीं करोगी वचन दो तुम भी मुझे एक वचन दो हां मैं वचन देती हूं कि आगे से ऐसा कुछ भी नहीं करूंगी कि मरने का विचार भी मन में आए बस अब मेरा वचन बोलो रेवा बोलो क्या करना है कि दूसरी शादी कि दूसरी शादी कि दूसरी शादी मा क्या है मा मा करके सुवे सुवे अप्शुगुन क्यों कर रही है मा मैंने उन्हें दूसरी शादी के लिए मना लिया और वचन भी लिया है क्या बात कर रही है मैं तो पहले से रिवा पर तुम मानती है ना कि ये सब शक्ति मा की इच्छा से ही हो रहा है हाँ मा बाला हो गुंती बेहन का कि भीखा भाई के साथ हमारे बारे में भी पूछ लिया हाँ जै मा गबरवली डाली इस दुनिया में गुलाल को गेरू करने वाले कई पढ़े हैं अरे काना ये तू क्या कह रहा है अरे इसलिए तो कह रहा हूं कि दूद के पतीले में चमचे बहुत होते हैं अरे रहने दे वो भीखला भले ही भीख मांगे उसकी जोड़ी तो खाली ही रहने वाली है हम तो शादी कर लेंगे अरे मेरे मन के मोर मैं तो तेरी मोर नी हूँ तो मेरी कलम और मैं तेरी कहानी हूँ तो गिलास है और मैं पानी हूँ डाली तुझे शर्म आनी चाहिए पढ़ इसे कह रहा है कि तुझे पकड़ना है डॉली डॉली तु तो मेरी पत्नी बनने वाली है तेरे साथ मेरी शादी होने वाली है और तु यह क्या कर रही है वह भी दुश्मन के साथ मेरी बात सोन डॉली मेरी थी मेरी है और रहेगी मुझसे ही शादी करेगी और यह कोई गरीब आज़ा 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 अरे गिन गिनकर मैंने भी ब्याद के साथ तेरी पुंगी नहीं बजाई तो मेरा नाम भिका मारवनी नहीं डाली यह काना तेरे लायक नहीं है जोड़ी तो तेरी और मेरी जमे क्या अरे क्या हाथ है तेरा सिंदूर है सिंदूर अरे नहीं है तो गुन है मेरा गुन है मेरा गुन है अरे गिन गिन कर तेरी पुंगी नहीं बजाई तो मुझे बोलाओ अरे रेवा गौरी कैसे आना हुआ मेरा हाल देखने या जले पर नमक छिड़कने दूसरे का घर तोड़के खुद का महल बनाने वाली तू महल? अरे मेरा महल तो कागस का है अरे इतने बना हुआ महल कितने दिन तक दिखेगा गुसर छोड़ दो सोमा की बात करने आई हूँ सेवा पूरी नहीं हुई कि फिर से वही बात दोहराने आई हूँ पर बात को बार बार दोहराने से बात दिमाग में बैठ जाती है उजारने का खेल मुझे कभी अच्छा नहीं लगता उजाणने के बात करने नहीं आई, मैं तो आए हूँ किसी को सही स्थान दिलाने, संयोक से सोमा की शादी तुमसे नहीं हुई और वो मुझे मिल गए, और अब मैं खुद चल के तुमसे सोमा का रिष्टा मांगने आई हूँ रिवा, छुटा हुआ तीर, बोली हुई बात और माना हुआ पती वापस नहीं आता हो सकता है, मां अमभा के प्रताप से इतना बड़ा त्याग करने का वैराग्या कहां से जागा? मैं मां नहीं बन सकती, इसलिए पर मां के बैगा ने कहा कि माता की बैगा ने मुझसे भी कहा था कि तेरी शादी सोमा से होगी सच हुआ नमा का हुकुम बैगा ने कहा कि सोमा दुसरी शादी करेगा तभी संतान का सुख मिलेगा पर उस घर में राज तो तेरा ही चलता रहेगा तो क्या तो मुझे बच्चा पैदा करने के लिए मांग रही हो? पद्मा, सोमा से शादी नहीं हुई, इसलिए तुने अब तक शादी नहीं की, फिर भी तुम मुझे ना कह रही है एक मियान में दो तलवार रहे, ये कभी सुना है? मैं छोली फैलाती हूँ, मुझे खाली हाथ मत लटा एक शर्त पर बोल, बोल पद्मा, मुझे सब शर्त मन्जूर है जिस वक्त मैं उस घर में कदम रखूँ, उसी वक्त तो उस घर को छोड़ देगी चांद और सुरज एक साथ आकाश में नहीं चमकते बोल, है मन्जूर? हाँ, मन्जूर है हाँ, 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 हाँ हाँ, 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 हाँ हे मन बड़े रे मान वी वो तो त्यांगी पाई रे हे सुख दे के दुख लेले हे वो हे उजली मन की हे वे मन में आनंद मामा गेरे कोई में ना एक आज पूल समझ मा थे लिए कोई काटो कारेता बहना साजना के लिए नई सोत की सांग यही द्वार अब की बन है जी पृत का रखने रंग इसे क्या देख रहे हो देख रहूं की रेवा ने दर्वाजा बाहर से बंद कर दिया आप जाओ बाहर तो मैं अंदर से बंद कर लूँ पत्मा तुम रेवा को समझ नहीं पाओगी अपार प्रेम होते वे भी दिल पे पत्थर रखके उसने मुझे तुम्हें सौपा है मेरे प्रती जो प्रेम है उस पर रेवा पानी फेर गई ऐसा लगता है तुम्हारे प्रेम में है मात्र स्वार्थ पर उसके प्रेम में है त्याग तुम देखती हो सिर्फ अपना सुख और वो देखती है सब का सुख हाँ मतलब रेवा ने तुम्हारे उपर कुछ जादू टोना कर दिया है ऐसा लगता है नहीं उसने दिखाया है प्रेम का शुद्ध सौरोप पद्मा स्थरी के पिछले जनम के बारे में तुम्हें नहीं जानता पर शादी के बाद उसका प्रेम कंगा की पवित्रधारा की तरह बैता है तुम्हें मुझसे शादी की है ये भूल मत जाना क्या सारी रात रेवा की ही बाते करोगे पद्मा, मैं वास्त्विक्ता को नहीं भूलता अरे तुम्हारे साथ एक रात तो क्या, अब तो सारी जिंदगी बात करनी है सोमा, ये जिंदगी जिसकी मैं कब से राहा देख रही थी प्रिय, हमारी प्रित तो जनम जनम की है इसलिए तो विधाता हमें बार बार मिलाते हैं विधाता, विधाता जैसा कुछ नहीं मैं तो इतना जानता हूँ कि ये सब रेवा के ही कारण है इतना लगाव था रेवा के प्रती, तो मसे शादी ही क्योंकि रेवा से लगाव है इसलिए नहीं उसका आग्रा था इसलिए उसकी इच्छा थी इसलिए चलो सोते हैं ये वजन काज पीवु छोडियां प्रीत करण घर बार नैनों में वरसे बदरी और मन में भरा उल्ला से दे सुखी रहना साइबा और एक तुझे की जोड़ बस मैं रहूँगी अकेनी ए मां भर दे तेरी गोड़ हे पीवु सोए है सेज में घर पुरा राजी होएं जाना मन माने नहीं उसके चौकट पे अटके पाँ साजन तेरा संग छोड़ जाओंगी आज हे मार गलिया है दूसरा हे मेरी अंबार अखिलाज हे मेरी अंबार अखिलाज हाँ झाल झाल हुआ झाल झाल हुआ बचाओ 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 पागी जय हाटकेश वर जय हाटकेश बचाओ अरे सुनती हो सुनती हो क्या है जल्दी बहार आओ अरे पगी पानी तो लिया पगी पानी ला जल्दी ला क्या हुआ इसके उपर जट से पानी डाल पानी डाल बहन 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 क्या हुआ तुम्हें देखो मेरी तरफ आखे खोलो क्या हुआ चोट नहीं लगी ना इस समय तो अकेली कहां जा रही है कि मा ले जाए वहां तेरे माबाब भागवान को प्यारे हो गए भाई बहन भागवान ये दिये ही नहीं तुम्हारा पती कौन है पती ने छोड़ दिया है ससुराल से निकाली गई है चल रहने दे तुझे दुख हो वह नहीं पूछूंगी बस दुसरी कोई पैचान है तू तो दुसरे के भले के लिए खुद को त्याकर दे ऐसी लगती है मा अमबा तेरी इच्छा पूरी करेगी जरूर पूरी करेगी चल अमारे साथ चल तुसे कुछ नहीं पूछूंगी चल तू अमबा के पास जाना चाहती है ना हाँ आओ बेधी चलो हमारे साथ हमने नौ तिर्तों की यात्रा पूरी कर ली अब हमें अम्मा जी के पास जाना है मा के तू सच्छे भग लगती है आओ बेधी आओ हमारे साथ आओ रेवा यो रेवा पूछ रही हूं कहां गई इतनी सुवे सुबे रेवा रेवा मेरा पूजा का सामान त्यार किया के नहीँ और मा मां यह क्या हूँ कल मों आग नम्मां का भ़्र यह पूंक पूजा का समान करना ही मंदिर बोरेव इंधरर है क्या है मा यह कागस कैसा है यह अक्षर तो रेवा के है क्या लिखा है आपने पद्मा के साथ माबाप की आज्या को तोड़ कर मुझे अपनाया था और मेरे प्रती मन ने अपार प्रेम रखा पर तुम्हारे चाहने पर भी मस्से आपके आंगन में जुला नहीं बन सका माताज के अनुसार अब घर की सच्ची लक्षमी आ गई है वो तुम्हारे वंश को आगे बढ़ाएगी मैं मेरा वचन निभाओंगी आप अपना वचन निभाना अब तो जब इस आंगन में जुला बन देगा तभी मैं वापस आउंगी तब तक आपके प्यार और सम्मान के लिए मां से सतत प्रार्थना करती रहूंगी आप मेरी सहत की चिंटा मत करना आपको मेरे प्यार की सौगंध है आप पद्मा को बहुत-बहुत प्यार देना मा जी को प्रणाम आपकी रेवा रेवा कि अधर इंधर से पानी लिए तुमारे माथे पर ये गांव अरे उसका बस चलता तो मेरी जान ही ले लेती हरे तो सिर्फ कोप्री फोड़ी है स्ने किसने और उस डाली ने तो वो कहा है उसने तुमारी खोप्री फोरी मैं उसकी कोप्री फोर दूंगी बहुत अरे रुग दुख जा मेरी बात ध्यान से सुन अगर डाली राजी हो जाएगी तो गाउं में तेरे नाम का दोजा चड़ाओंगा और अपने नाम का भी दोजा चड़ाओंगा तुम्हें उसके माँ सेंद करने ही तो ठीक है लेकिन मुझे नहीं मैं तो डाली से बदला लूगी नहीं नह को सबा रुपए और शिर्फल दिया है अब उसकी और मेरी शैनाई बजने वाली है अरे बजाओ बजाओ तुम्हीं शरम नहीं आती अरे शरम करो शरम करो छेचे लड़की के बाम बन चुके और फिर भी तुम्हें इस उमर में गोड़ी चड़ना है दिका रहे तुम्हें अरे पगली दिकारे तुझे अरे रेवा ने खुज जाकर सोमा के शाधी पदमने से करवाइए थी और खुद दोनों का फिर फिर वाया था तुझे देवा की तरह सोचना चाहिए और डॉली को मना लेना चाहिए और मेरी शैनाई बजवानी चाहिए ओहोँ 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 और डॉली का धक्का सर्प मारे जटका ओहोँ अरे जब तुम गंगडाई लेती हो न तो मेरा दिल मचल जाता है जाओ तुम भी न सवेरे सवेरे क्या अरे मैं तो क्या पदमा गौरी तुम्हारी गंगडाई को देखने के लिए सूरज भी उच्चा हुगाया है देखो ऐसे उल्टी सीदी बात करोगे तो मैंने उठती जा अरे ऐसे कैसे चलेगा अरे पदमा गौरी पता नहीं तुमने क्या जादू कर दिया है नहीं तो पदमा रानी अभी तक सासू के हुकम से काम पर लगी होती है अन्यपूर्णा चलो हम मेले में चलते हैं चल रेवा चल सुदेवी मुझे तो ओड़नी ओड़नी है अच्छे कपड़े पहनी हो न अब ओड़नी क्यों नहीं आती जाओ सुदेवी ऐसे जित करोगी तो मार पड़ेगी चल चुप चप चल पहनने दूना इससे उटनी कुँआरी कन्या भी तो ओठनी पहनती है चल सुदेवी मैं तुझ ओठनी पहनाती हो यह तुम्हें लाडली बेहन है चलो चलो रेवा दीदी मुझे रेवा बहन बहुत पसंद है उन्हें उन्डी पहने दो बाद में हम में ले जाएंगे सुदेवी को रेवा से कितने कम समय में लगा हो गया है और रेवा जैसे अपनी दूसरी बेटी हो और कुछ जाना तुमने रेवा के बारे में? जान गई हूँ सुबा के कचांद उसके मस्तक पहे खादान के लोगों का सुख इसके आचल में है जो खुद जलके दूसरों को रोशनी देना चाती है आरा सुर की अंबिका कहीं जूले हिच को लेखाए अवनी के दरबार में खेलने निकली मा मा का गरबा सोहाई गगन हे मा का गरबा सोहाई गगन लोग मेरी हे मा का गरबा सोहाई गगन लोग मेरे सखी सोला सिंगार मेरे मन की रे पात्मा का गरबा सोहाई गगन लोग मेरे मा का गरबा सोहाई गगन लोग मेरे गगन लोग मेरे गगर निया पंटम में गुंती मेरी मा चुनरी में है सजक जोती दिखो मेरी मा चुनरी में है सजक जो दे दिखो मेरी बाँ लुंग माईरे अंग भडा मन में उमंग खिले जोगनिया संग मांका फैला प्रकाश चौदा लोग मेरे मा का पैना का काश चौदा लोक मेरे मा का घरबा सोहाई गगन लोक मेरे मा का घरबा सोहाई गगन लोक मेरे चार कला की चुड़ी मा की सोला कला काहार अमबा की ये मर्ज के बिना ही ले नहीं पाद मा के रूब का नहीं चौड़ उसको खिरने की है आस उसके गर्बा की है ओम मा का गर्बा सोहाई चाचर चौक मेरे मा का गर्बा सोहाई चाचर चौक मेरे मा का गर्बा सोहाई गगन लोक मेरे खेलो ताली रंग ताली रंग ताली की घुमेग परवारी खेलो ताली रंग ताली ते घुमे गफर वाली स्ग घुमे है महुचर वाली है रंग मारंग ताली गुमे है बहुचर वाली रंग मारंक तालि मेरे भादा ये हैमत वाली है रंग मारंक तालि रंग ताली, रंग ताली के खुमेगा परवाली लो पान, लो नाब, अरे पान क्यों खाना अब, चलो मैं खिलाती हूँ अब, मैंने तुम्हें पान दी थी, उंगली नहीं, अरे तुमने उंगली दी और मैंने पूरा शरीर पकड़ा बस, कार्याने भर के बहनों के सरिया में लाओ रे, भाई बैठा चाम महल में जाके बहना मिल आरे, चीर उपर चुंदरी है तारिया की बात है, ए लड़कियों, ये क्या कट-कट लगा रिखिये, चलो यहां से, तेल पूरी दो ना, ना कहा ना, देवा मा से तो दस बार तेल पूरी देती थी, जाओ पदमा, तेल पूरी दे दो, तो मचानक माता जी को कब से मानने लगे, इसमें मानने की बात नहीं है, बरसों से इस घर का रिवाज है, रेवा भी करती थी, रेवा जो करती थी वो तो फिर रिवाज के लिए रिवा को ही रखना था ना मुझे क्यों बुलाया पदमा तुमने मुझे अपनाया है सिर्फ औलात के लिए बाग की दिल में तो आज भी रिवा ही है पदमा शर्म नहीं आती ऐसा कहते हुए अरे शर्म तो तुम्हें आनी चाहिए पदमा तुम्हे रेवा को कार मानना चाहिए, कि तुम्हें मना के ले आई, पर छोड़ गई मेरे पास, छोड़ गई, तो क्या तुम्हारे सर पर बोज हूँ, हाँ, सर पर बोज हो, अरे थोड़ा शांत रहो न, लो बेटी तेल ले लो जल्दी, मतलब तुम मेरा अपमान कर रहे हो, मैं इस अ पदमा, पदमा बेटी, तु क्यों नहीं समझती, ऐसा कोई करता है बेटा, देख, मैंने तो तुझे कुछ नहीं कहा न, चल, चल अंदर चल, मा, इससे सर पर मत चड़ाओ, एक दिनी यह हम पर हुकम चलाएगी, तुम्हें ही भोगना पड़ेगा, फिर पस्ताना तुम, सज्जनों, बुजुर्गों, और पंच परमेश्वर को मेरा परणाम, मैं आपके पास आया हूँ नियाय मांगने के लिए, नियाय मांगने के लिए तो पंच को बुलवाए, अरे नियाय के लिए तो पंच बैठे हैं, बिल्कुर डिक कहा, तो यहां उपस्तित सभी लोगो से अर पंचों से मुझे एक ही बात कहनी है, कि मेरे साथ रिष्टा होने के बाद भी, वो परायों से रिष्टा क्यों रख रही है, क्यों रख रही है, नहीं रखना चाहिए, यह गलत है, अरे वो काना से प्यार करती है, पर रिष्टा तो भीका ने मांगा था, पर यह तो शुदा है और उपर से छे लड़कियों का बाप है अरे काना और डाली ने तो दोनों एक दूसरे को शादी का वचन दिये हैं मतलब तू अपनी पुंगी बजाए बिना यहां बैट नहीं सकता है क्या बाई साब आप लोग को ही मेरा फैसला करना है क्या हम पंचायत में नहीं अगली बैठक बाद में तैहोगी चलिए अगली बैठक में मिलते हैं पदमा ओ पदमा पदमा ओ बेटा मा आप पानी ला रही हो कोई बात नहीं कहां गई तेरी पत्नी यहीं हूं इतना हला क्यों मचा रही है अरे सवेरे सवेरे तुम्हें बुलाना पड़ता है तुम्हें तो पानी लेने जाना चाहिए था मा कोई सुम्र में पानी भरना पड़े यह क्या ठीक है अरे पानी तो मैं अपने बाप के घर भी नहीं भरी ये जिसका काम हो वो करे अरे थोड़ा काम कर लोगी तो क्या हो जाएगा और काम करने से तुमारी ये कंचन का या घिस नहीं जाएगी समझी मतलब तुम मुझे यहां कामवाली बना के लाये हो नहीं, घर की शोभा बढ़ाने के लिए छोड़ ना बेटा, इसके सामने कट-कट करने से क्या फाइदा? आप भले ही समहल कर बोलो, पर इसी में सच बहार आता है तुमने मुझे शोभा की पुतली की तरह देखा है, ना कि धरम पत्नी की तरह धरम पत्नी सुग्दु की साथी होती है, हर हालात में घर को वो समहलने वाली होती है, ना कि तुम्हारे जैसी स्वार्थी होती है बहु को जो हर वक्त ताने मारते रहोगे, तो इस घर में जूला कभी नहीं बंदेगा रेवा इस घर के खांदान के लक्ष्मी थी, और अभी भी है, और वो जो काम करती थी, अगर वो तुम्हें करना पड़े न, तो मैं तो सोच कहीं धर जाता जो बात-बात में रेवा का हुदारार दोगे, उसे भुला नहीं पा रहे हो, तो मैं ये चली अपने बाप के घर अब मैं तुझे कुछ नहीं कहूंगी, देख, मैं तुझे कुछ नहीं बोलूंगी मा इसे घलती मान नहीं चाहिए कि नहीं, ये जाती है तो जाने दे, ये जाएगी तो बला टलेगी बला टलेगी? तो सासुमा बढ़ा लो वन्ष मेरे बिना सुमा, सुमा उसे रोग, हम क्या कर सकते हैं सुमा, रोग उसे, रोग सुमा नहीं मूरख मनवारे महिमा शक्ति का तू न जाना, न जाना रे महिमा शक्ति का तू न जाना महिमा शक्ति का तू न जाना, अरे मूरख मनवारे गंगन रूप में भोला, शंभू सोहेरे वही, धरती रूप में गोरी माता बरसे आकाश सारा, प्यार से भरे रे तेरे, रानेवा सुम्धरा भी जाए दो दो जीवन ये तेरा, नन ये ठगे रे तुझको दो दो जीवन ये तेरा, नन ये ठगे रे तुझको तो भी आखे ना माने रे महिमा शक्ती का तो न जाना, ना जाना रे महिमा शक्ती का तो न जाना, अरे मूरक मनवारे वहिरावन रूप से रे तुझको पूजे महदेव जी को सरिता रूप में सतियाए विश से भरारे प्याला, अमरत की धार जाने, वोदियों का मूर छलकाए विसरा भुला रे तो तो, सब की नजर में तो तो समझ का सार तो नहीं जाना रे महिमा शक्ति का तो नजाना ना जाना रे महिमा शक्ति का तो नजाना महिमा शक्ति का तो नजाना अरे मूरक मनवा रे रेवा के भजन में भक्ति का सागर उमड रहा था और उसमें आप लोगों के मंजीरे की खनकार आवाज के साथ महा के दर्शन का लाव मिला तो चलो, जै हटकेश मैं क्या कहीं हूं संत्य हो बोलो रेवा कहां है मां दीदी कहां गई रेवा ओ रेवा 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 भाई कर देखे nodig नहीं तो रेवा कहीं नहीं है राधको तो गान दा रही थी किसे दून रहा हो आप लोग हमारी बेढ़ी बेटी रेवा नहीं मिल रही है हाँ राध को एक और में और अव्ट को उठाकर लिजाते देखा है कहीं वहीं रेवा तो नहीं थे पूर रात में जो बुर्भो ये तुम किसे उठाके लें राणि बहन ये तो मा की भक्त है महाकाली खूश हो जाएगी आरे पर ये ये कुवारी नहीं है शाधी शुदा है जो काम कुवारी से होगा वो शाधी शुदा से नहीं होगा dalी ऑन फिर क्या करें ये अकेली जलेगी लेकिन इसे पतिके साथ बली चडाएंगे तो मां बहुत कुश्य जाएगा मैं मैं कुवारी हूं टुख आजआ दें तो तुझे पसंद है न एंघ उस सें चोकरी तु बहुत चालाक है पर पकड़ी गई मूर्क जाओ जल्दी जाओ और इसके पती को धूंड के लाओ जाओ तब तक इसे ही कैद में रखो पर इसके पती को ढूंडेंगे कहां वहीं उसे खुड धूंडा आएगा महाकाली तेरा खपर भरेगा बैगा क्या हुआ यह क्या हुआ मेरे बेठी को मैं पास से गुजर रहा था यह रास्ते में पड़ा हुआ मिला यह कहीं मा का प्रकोप तो नहीं है ना पक्का मैं भीका की बात में आके गलत काम किया पक्का यह उसी का परिणाम है उसी का तुम यह क्या कह रहो मैं भीका के पैसों की लालश में आ क्या बात है बापा यह भीका के पैसे वापस ले लो मैं जूट बोला मा नाराज हो गई और मेरा बेटा मैं पदमा से शादी करूंगा तो मुझे बेटा होगा ऐसा तुने जूट का हां मैं जूट नहीं कहना चाहता था पर मुझे भीका ने कहा सोमा की मा और मेरी मा आएगी तो उन दोनों से कहना कि दूसरी शादी करने से वेटा होगा सोमा भाई इसका चोड़ दो इसको सुन लिए अब समझे पैगा की छोटी बात मान के मेरी रेवा ने इतना बड़ा बलिदान दिया मैं उस भीका की जीवन के दिये में दूसरे के घर का तेल नहीं पढ़ने वो तुम्हारा भगवान और तुम्हारे भगवान की आरती मैं कहता हूँ यह सब जूट है। को पिंधारा वाले लोग उठा ले गए हैं। तब तक चैन से नहीं बैठूंगा। मुख्या जी मैं प्रण लेता हूं कि जब तक रेवा को वापस नहीं ले आता घर में मैं पैर नहीं रखूंगा। चलो भाई। में मुझे गदा का। मेरी सिवा कौन कह सकते हैं। क्या अलबात है। अरे समझे नहीं। वह घोड़ा थोड़ा सा घ्रास काता है पर काम कितना करता है। और गदे को मार भी सकते हैं। पर तुम्हें मार भी नहीं सकते। अरे कुछ बोल भी नहीं सकते। पर ये तो बताओ अकिर है क्या। क्यों मेरे दूसरी शादी के तैयारी। अरे देखती नहीं। ये घर और मैं कितना चैल चबिला और रंग रंगिला बन गए है। ये शादी की तैयारी। डाली ने हा कर दिया। वो तो ना कहती थी थी ना। अरे अपने में कहावत है ना। कि एक लड़की और दूसरी गाय दोनों को जहां चाहबान दो। और ये डाली करीब की बेटी है है की नहीं है। और जब मैं राजी तो भले ही छोगरी हो आगे पाची। और फिर किसकी मौत आई ही कि बैगी के बोले हुए बात को टाले। तुझे भी मेरी शादी में आना है। डाली को बढ़िया सिश्तारी पहना के तैयार करना धूमधान से शादी करवानी है। पिछले बार कि सारी कसर इस बार हमें निकाल नी है। तुम निकालते रो अपने कसर अरे तुम्हारी बारात में आने वाला है कौन ये तो पूछो तुम जानो तुम्हारी बहु और करना जो करना है कि मोख्या जी आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था आप तो जानते थे फिर भी आपने ऐसा किया कि चालो विधी के लेक में कौन सही गलत कर सकता है जै अम्बे जै अम्बे भाबुजी पंडी जी गये हां तेरी ही बात कर रहे थे मेरी क्या बात करेंगे अरे मैं तो सासु जी से कहके आई हूं कि सासु जी मैं तो जा रही हूँ अपने पिताजी के घर अब मेरे बिना बढ़ाना वंच और सम्हाला कुल के दीपक को मैं भी मुख्या की बेटी हूँ हाँ बस बेटी बस कर ऐसा मत बोल तू कुछ नहीं जानती बाबुजी आप ऐसे उदास क्यों हो गए बात क्या है बोलो मुझसे कहो क्या हुआ है ब बेटा मैं तरी खुशी देखके चुप रहा पदमा मेरे बेटी कैंद तुझे जन्ट से ही सर्प दोश है मुझे क्या है यह क्या है सर्प दोश काल्फ सर्फ दोश यह बहुत बड़ा दोश है बैटी तुझे कभी संतार नहीं हो सकती तेरी गोद नहीं भर सकती क्या क्या का पदमा बैटी पदमा तेरा जन्म हुआ फिर मुझे पता चला कि तेरी गोद कभी नहीं भरेगी बाबुजी बाबुजी आपने उसे पहले क्यों नहीं कहा मेरा भिमान चकना चूर हो जाएगा बाबुजी बाबुजी मैं क्या मुद दिखाऊंगी रेवा को सासू को या खुद अपने आपको बेटी मैं बुड़ा बाब समाजिक दामाद मिले तो चेहन मिले इसलिए कुछ नहीं भोला बेटी मेरी बात सुन तो मगए है पिंडारा वालों के साथ लड़ने तेरी सास अकेली है बेटी शादी के बाद लड़की का घर या तो सस्राल होता है या फिर शम्शार बेटी मेरी बात मान तो सस्राल में संतान सुक तो नहीं दे पाएगी बहु का सुक तो दे दे कोई कसर न रह जाए बेटी कोई कसर न रह जाए बाबुजी बिना पत्तो का व्रिक्ष और बांच का क्या मान जाओंगी उनके खांदान की वन्ष बेल तो नहीं बढ़ा सकती परन्तु पूरे मन से उनकी सेवा करूँगी बाबुजी आपकी बेटी हुना आपका नाम खराब नहीं करूँगी बाबुजी मां सुमा भाई भी गया है मां बेटा रेव आ गई पदमा गई और सुमा भी गया समझ में नहीं आ रहा है बेटा कि इस गर में क्या हो रहा है जब आस्मा नहीं फट जाए तो क्या करें ए भगवाद तु किस भाब की सजा दे रहा है मां ऐसे हिम्मत मत हारू भगवाद सब ठीक कर देंगे तू सब ठीक हो जाएगा कहती है बेटी किसी के अपने एकिक करके उसे छोड़ कर चले जाए तो इंसान का मन आखिर कैसे मानेगा बेटी हाँ बेटा मां पर्मा पर्मा बेटी मैं वापस आ गई हूँ आप से बात कहना मुझे कुछ कुछ नहीं सुनना है बेटी कुछ नहीं सुनना है बेटा मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूंगी तु चिंदा मत कर बेटी मैं तुझे कुछ नहीं कहूंगी पर मा, बाबुजी कह रहे थे कि मुझे पता है कि आपको सब पता है? मुख्या की बेटी लाड प्यार से पली बढ़ी उसे कुछ नहीं कहना चाहिए न पर मा, बात वो नहीं है बात ऐसे है कि मुझे मुझे कुछ नहीं सुनना पदमा मुझे कुछ नहीं सुनना तू मेरे घर्द की लक्षमी है इतना ही बहुत है और मुझे कुछ नहीं चाहिए तू मेरे पास वापस आ गई इससे जदा मुझे और क्या चाहिए पर मा आप ज़रा मेरे बात तो सुनो मुझे एक बात साफ करनी हैं नहीं तो आप मुझे धिकार होगी मुझे नफरत करोगी मुझे कुछ नहीं सुनना बेटी कुछ नहीं सुनना बेटी भाबी से कह देखी हाँ भाबी मा को और कुछ नहीं चाहिए आप आ गए बस सब ठीक है मा भाबी वापस आ गए अब भाई भी वापस आ जाएंगे मे रात को आराम करके सुबह निकल जाएंगे अरे आराम क्यों रेवा को कुछ हो गया तो क्या तकलीप है भाई इनकी घर वाली को पिंडारा वाले उठा कर ले गए हैं हमें पिंडारा के ठीकाने तक पहुँशना है रात मैं आराम कर लो सुबह चले जाना राष्ता मैं बता दूँगा उनकी गुफ़ा उस दिशा में है चलो, अराम करो, सब अच्छा होगा ठीक है, चलो क्या गका, किसे अराम करने को कह रहे थे? उसकी घरवाली को पिंडारा वाला उठा कर ले गए क्या आप बात कर रहे हो पिंडारा वाले उठा के ले गए, वो उनकी घर वाली थी हाँ, पिंडारा वाले भी बड़े नालायक है मुझसे कहा काका ना ना, पिंडारा वाले को, अच्छा एक बात बताओ वो कब निकलने वाले हैं? सवेरे निकलेंगे, आराम करेंगे की नहीं? है मा, बस, इतनी से अवस से डर गई? हाँ भई, डर तो जरूर गई, पर तू? मुझे लगा कि ये फटा का मेरे जीवन में आग लगाने वाला है तो सोचा धवाक कर रहा हूँ पर ये पता, तू किसकी राह देख रही है? अरे मैं किसी के भी राह देखूँ, इससे तुझे क्या? वावा, तू मेरे पती को गधे पे चड़ा रही है और फिर कहती है तुमें क्या करना है? याद रखना डाली, आज के बाद अगर तुरे हाँ कही ना, तो तुझे देख लूँगी हाँ ऐसे आखे फाड़ फाड़ के तुम्झे डरा रही है इससे पहले अपने पती को ही अपने इशाड़ा पर नचाओंगी, यही न? पर ऐसा करना भी ठीक नहीं, मैं तो यहाँ अपने काना की राह देख रही हूँ और काका जैसे भी खालाल से तो भागती फिरती हूँ सच, तु दिल से कहरी यह डाली? हाँ बेहन, तो मैं यहाँ अकेली बैठी क्या कर रही थी? मेरे दिल पर तो लिखा है, तो का, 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 न, का, का तो इसमें रुकावट क्या है? अगर ऐसा करना चाहती है, तो आज के आज ही कर लिए, ऐसा कहरी हूँ मैं पर वो भीखा काका का भाँ आता है, उसका क्या? उस भीखा के नाग में नकिल डालनी पड़ेगी, और वो मैं डालूँगी, उसके बाद तुमें वही करना है, जो मैं कहूँगी तुम जैसा कहोगी, मैं करने को तयार हूँ, कहां मैं, और कहां वो भीखा काका तुम दोनों अपने गाउं के किनारी जाकर, और माता जी को साक्षी रखकर शादी कर लो, उसके बाद मेरा आशित बाद लेना, पस, तुमें कोई कुछ नहीं कहेगा, आगे आगे गोरक जागे आगे आगे गोरक जागे, पीछे पीछे भी खाका का भागे, वाह काकी वाह, अब तो कान आएगा, तभी बात करूंगी एक बाद शादी हो जाए, फिर तेरा कोई कुछ नहीं कर सकता, तुम अपनी शादी के तहरी करो, ठीक है, चल्छलती हूँ आना काकी या क्या जागे, या बादी हूँ झाल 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 और रेक है तो रानीम नहीं चोड़ेगी जोड़कि आरे लेक है तो यह हम आरी बली दे देगा मिरिन था पिंडार तो नहीं हो तुम वोगों को क्या चाहिए का है मिरी रिवा हम तो तुम्हें ले जाने आये थे तु चलो ले चलो मैं तुम्हें मारना नहीं चाहता रिवा का पता लगाना चाहता हूं मैं तुम्हारे साथ चलता हूं चलो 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 कौन है ये उस औरत का पती हाजिर करो कि रेवा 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 कौन हो कि किसे बुला रहे हो मैं सूम हूं तुम्हारा सूम मैं आपको नहीं पैचानती मैंने पहरे आपको देखा तक नहीं और मेरा नाम रेवा नहीं है तुम मेरी पत्नी हो आपसे कोई भूल हो रही है मेरी तो शादी भी नहीं हुई बल्कि मेरा आपसे ना तो कोई रिष्टा है औ आप भी वैसे ही है कोई सुन्दर स्थ्री को देखकर सब भी उसे अपनी पत्नी बनाना चाहते हैं मुझे लगता है यहीज का पती है हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है लेकिन पता कैसे चलेगा चलो सुनते हो जी कौन हो किसे बुला रही हो मैं रेवा आपकी रेवा रेवा लेकिन मैं तुम्हें नहीं पहचानता आपकी पत्नी रेवा तुमसे कुछ भूल हो रही है मेरी शादी नहीं वही है यह क्या कह रहे हैं यह भी सच कि जवान आदमी को देखकर सभी इस्त्रियां उसे अपना पती बनाना चाहती है तो क्या तुम मुझे नहीं पहचानते रेवा तुझे नहीं पहचानूंगा अरे तेरे असपर्शे तेरी सांस से तेरे दिल की धड़कन से तुझे पहचानता हो तो फिर ऐसा क्यों कह रहे थे यहीं अगर मैं पूछूं कि तुमने ऐसा क्यों किया महकाली की पूजा करके अंधि विश्वास की चलते बली देना चाहते हैं ये लोग आपकी और मेरी बली देना चाहते हैं और मैं नहीं चाहती कि पद्मा का सुहाग मेरे कारण उजड़े और अभी तो अभी तो माँ आपके घर में जुला बंधाने वाली है रेवा तुम अभी भी वैसे ही भोली और पगली हो हम दोनों की मौत एक साथ ह हो जाए इससे अच्छा और क्या होगा नाना ऐसा मत बोलिए यहीं बत्तिश लक्ष्ण से इसका पती है ऐसी जोड़ी बली के लिए कोई और नहीं मिलेगी जाओ तैयारी करो मा तू तो जन्म देती है करता तू है धरता तू ही है तेरी मर्जिक के बीना कुछ नहीं होता मा इन्हें पता नहीं कि माताजी भोग से नहीं कोग भरके खुश होती है इन्हें सत्बुद्धी दो मा ये बेचारे तो ये नहीं समझते कि निर्दोश की जान लेंगे तो पा किर्पा, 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 किर्पा हेत शुलत धारी हाथ हजारी कटियो प्रहारो बचतारा मैसा सुर मारा रक्त अधोरा करत का गारा नौतारा पिंगल गुण प्यारा अविर अजाला राग रागिनी रखवाली चमुंडा चंडी ध्वजा प्रचंडी असुर निखंडी अवतारी रदवी असुर निखंडी अवतारी मा पावा के गड़ से आई मा काली कराडवाली आई दक्षण के परवत डोलाई जुमर जुमो हे जुमर जुमो हे जुमर जुमो मा पावा के गड़ से आई मा ताली कराडवाली जुमर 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 जुम जुम्टागा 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 मेरे जोली भरो माँ भवानी माँ पाबा के गड़ से आई माँ काली कराडवाली माँ जोली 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 जोल धरा हात में घडग धारवाला तुझे घडगड में रम देनी हारूं ये तुझे छप्पन रे भोग आचड़ाऊं तेरा खबर पुरा आज भर दूं तुने शक्ती की लीला रचाई तुने काल को भी है भगाया मा भवानी मेरी रक्षा करो मा भवानी मा काली कराडवाली मा पावा के गड़ से आए मा काली कराडवाली मा काली कराडवाली मा काली कराडवाली मा काली है मा तिस्लो क्योंके रक्षा करना मा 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 कर दो, कर दो दो काकी अपनी बेटी डॉली की जिंदिगी खराब मत करो इसलिए तो कहती हूँ मेरे भीका के साथ शादी कर दो काकी आपकी बेटी डॉली तो काना से सच्चे मन से प्यार करती है ये मुझे समझ में नहीं आता कि मैं क्या करूँ इसलिए तो कहती हूँ मेरे भीका के साथ शादी कर दो अरे नहीं, अरे आप जो अपनी बेटी की शादी भीखा के साथ करोगे न, तो डॉली तो डॉली आप उस काना की भी जिन्दिगी बरबार्त कर दोगी, उसके दिल की हाय मतलो लो बोलो, पगली ससराल जा रही है और बुड़िया खीर बना रही है मुझे पागल के रहे हो पद्मा बेन, रेवा को हटा के तुमने दूसरी शादी की तो कुछ नहीं और डाली की बात आई तो भेद भाओ, मैं देखता हूँ कि डाली की शादी कैसे करते हो गोमती जी, आप इसकी बात में मत आना अरे तुम्हारे आडे रेवा आई तो हटा दी और दूसरे की बारी आई तो अलाएंगा मेरे नसीब में दूसरी पत्नी है और वो राज करेगी समझी अरे भाई, रुको रुको अरे भाई, किस तरफ जा रहे हो, हमें साथ ले चलोगे हम लोग यात्रा करने जा रहे हैं यात्रा में? आप किस देवी को मानते हैं? मैं तो किसी देवी को नहीं मानता मेरी देवी तो मेरी घरवाली है बहुत खराब है आप नहीं बिठाऊंगी, जाओ चलाओना गाड़ी बाबा, अरे वा दीदी सुदेवी, तुम जाटते हुए सपना देख रही हो बेचारी रेवा का क्या हुआ होगा अपना पगी भी वापस नहीं आया मा मैं सच कह रही हूँ पगी भी है और रेवा बहन भी है सच कह रही हूँ? गाड़ी रोक दो रेवा, बेटा रेवा रेवा, मेरी बेटी गाड़ी रोक दी, तुम इने पैचानती हो कौन है ये? घर छोड़ा, तब लुटेरों से इन्होंने ही मुझे बचाया था ये भक्तों का कुटुम्भे, मा के नौत इर्थों की आत्रा पर निकले हैं मा, मा, ये नास्तिक कौन है? नास्तिक नहीं, इनकी देवी, तो तेरी बेहन रेवा सुदेवी, और ये तेरे जीजाजी भाई, आपका नसीब अच्छा है, जो आपको रेवा जैसे पत्नी मिली क्या बात है पगी? मैं समाचार देने गया, तो सुनकर सुमा भाई तुरन निकल पड़े रास्ते में गुंडों ने हमला किया, फिर अब उनके साथ गए वो इनकी बली देना चाहते थे, वहीं चमतकार हुआ, मा अंबा ने आकर बचा लिया चालो, ये तो अंबे मा की महर अपार है अरे पगी, इनके घर वाले फिकर करते होंगे, पगी तुम जाओ और इने खबर दे दो कि रेवा बेन और जमाई दोनों ठीक है, इसी गड़ी जाता हूँ आपका नाम क्या है? सो मा मा अपना श्रीफल कैसा श्रीफल है? फिरी इच्छा पूर्ते के लिए मन्दत मांगी है नवी मता अंबा की द्वार पर चड़ाएंगे, तो उसे दामाद के घर जूला बन लेगा साथ यात्रा तो पूरी हुई, अब आठवी अंबा जी के द्वार जाएंगे चलो काना आज हमारे मन की इच्छा पूरी हुई हे माता जी, हमारी लाज रखना मा तो हमेशा सबकी लाज रखती है डाली, हमारे मन में एक दूसरे के लिए ऐसे ही प्यार बना रहे, यही मां से मांगता हूँ जन्मो जन्म तक काना अरे काना, काना, तेरा मू काला हो अरे तुने अपनी शैनाई बजाई कि मेरी पुंगी बजाई अरे काका, अब तो अशिर्वाद दे दो माताजी, तुमारी पुंगी बजाए अरे काना तू मीरा हो के जहर पिए तू मीरा हो के जहर पिए मैं कैसे करके शाम बनू तू जिंदुर मेरी प्रीत कमे तू मीरा हो के जहर पिए एक लोहे को कंचन करने पारस जैसी पाथर है लोहे को कंचन करने की पारस जैसी पाथर है मैं प्रीत किरीत अम करने क कुन ओना में विस धरी तू ने सीता चैसा त्याग किया मैं कैसे राघव राम बनू तू मीरा हो के जहर पिए मैं तेरी सुख का धाम बनू तू प्यास बुझाए आसूं से और चले सदा ही जाना में तू प्यास बुझाए आसूं से और चले सदा ही जाना में मैं मेरी मंता की मोदी गुना गुथ सकी तेरी माला में मेरी मंता की मोदी गुना गुथ सकी तेरी माला में श्रद्धा से तू शीष जुकावे ऐसा कहां से शाली काम बनू तू मीरा हो के जहर पिये मैं कैसे करके शाम बनू तू जिन्दुर मेरी प्रित कमे तेरे सुख का धाम बनू तू मीरा हो के जहर पिये मैं तेरी सुख का धाम बनू तू मीरा हो के जहर पिये मैं तेरी सुख का धाम बनू अप मेरी बात मानिए और घर लोट जाईए तुम्हें अकेरी छोड़कर बिल्कुल नहीं अरे ये सब है ना अगर आप मुझे थोड़ा भी प्यार करते हैं तो घर लोट जाईए अपने घर जुला बन देगा फिर मैं वापस आ जाऊंगी नहीं रेवा तुम्हें छोड़कर मैं वापस नहीं जाऊंगा आप इसकी बात मानो आप जाओ आपके घर में संतान हुई ये खबर मिलते ही हम खुद छोड़ देंगे इसका मतलब ये हुआ कि रेवा कभी वापस नहीं आएगी माँ आपको कभी निराश नहीं करेगी आपकी वंश्वेल फलेगी और फूलेगी भी पर रेवा पदमा तो मा के साथ है क्यों जिद कर रहे हो हम नों में दहां में पहुंचेंगे तो तुम्हारे घर ज़रूर जूला बन देगा और हमी रेवा को छोड़ देंगे जयो आप अम्बा मा कहलवाती है तु अपने आपको और अपनी ही संतान को सुख से वंचित रखती है अरे मेरी रेवा की भक्ती में क्या कमी रह गे थी जो तु उसे इतनी तकलीव दे रही है नहीं मानूंगा तुझे किस लिए बानू अरी मेरी रेवा की गोद भराय उसे बच्चा तब तुझे मानूंगा तब तुझे जानूंगा यह तो मानू माटी के जो तुझे जगत चन्नी कहते हैं शक्ति कहते हैं अरे अगर सच्ची है तो भर इसकी गोद तो तुझे मानूंगा रे बाबीटी अम्बा मा को ऐसे लड़ने वाले बच्चे बहुत अच्छे लगते हैं मा को ऐसे लड़कारने वाले बहुत पसंद है यह तो मा के लाड़ले बन जाते हैं राम राम घर में कोई है कौन हो भाई मैं पगी कहने आया हूं कि रेवा बैन और सोमा भाई सही सलामत और कुशल मंगल है पिंडारा वालों से बच गये हैं क्या कहा आपने सुना दोनों कुशल मंगल हैं भाबी अब तो खुश हो गई ना पर है कहा कब आएंगे बस थोड़े ही दिनों में आ जाएंगे जैराम जी की आज तो मिरे आनन के कोई सीमाने सुने की कटोरी में हूँ सुने की कटोरी में के सर घुलारे बालमने पिला है रंग का कूल रंग में घुलारे बालमने सुने की कटोरी में के सर घुलारे बालमने हें एक नैना भागुन बरसे और तुझे बरसे में एक दिल की दो लागरे हें मेरे घर में बैठी दीव सुने की कटोरी में के सर घुलारे बालमने सुने की कटोरी में हें मैं एक नारी अभागनी जिसका रूठारे किरतार हे पिया हमारे कारण हे तुने छोडा घर द्वार सुने की कटोरी में के सर घुलारे बालमने सुने की कटोरी में हे जल्दी आना बालमा तुम सुख काले के सवानरे यह यहां ही रन तड़ पेरे हे उसे लगा बचनों का बाल सुने की कटोरी में के सर घुलारे बालमने के सर घुलारे बालमने सुने की कटोरी में के सर घुलारे बालमने रंग में गूलारे बलम्ने, केसर गूलारे बलम्ने सौमी, सौमी क्या होगी आपको? मा, मा जल्दिया होना क्या हुआ मेरे बैटी को? मा देखो ना क्या हुआ इनको? मा बैटी बोलाओ, मेगा को संदेश भिजवाओ, किसी बोलाओ किसी की जुरुत नहीं है उसकाना ने डाली को बर्माला पैना दी और मैं रह गया मेरी पुंगी बच गई अरे मुझे छोड़ कर चली गई डाली रे अरे तुम डाली नाम के पतिले को समालती तो तो उसमें कोई अपनी दही कैसे जमाता बोलो बात क्या है डाली ने अपना मुझ काला किया आपके भीजे शगुन का रोपया लेके काना के साथ भाग गई मतलद मेरे पैसे वापस करने पड़े इसलिए रो रही हो हां पर मेरा नारियल मुझे वापस कर दो मैंने जो तुमको दिया था मीठा पानी वाला नारियल आपकी सेवा चाकरी करेगी अब लड़के और दूसी का विचार किया तो नाक तोड़ दूंगी मा आज मैंने इसे पहचाना ये तो डाली से भी अच्छी है उससे भी सुन्दर है अच्छा तो अभी समझ में आई ना पद्मा अगर तू वापस नहीं आती न तो मैं ही तुझे लेने आता रेवा ने मुझसे कहा कि आपके घर जूला बंदेगा तो मैं वापस आऊंगी पद्मा रेवा को वापस लाने में तुम मेरी मदद करोगी न अरे ऐसे हें हें क्या कर रही हो बाहर देखो कैसे चांदनी रात है मौसम को तो देखो वातावरण में गजब की खुश्बू है मुझे तुमसे एक बात कहनी है मुझे तुम्हारी कोई बात नहीं सुननी मुझे तो बस रेवा को जल्दी वापस लाना है पर तुम मेरी बात तो सुनो बोलने की ज़रूरत नहीं सब कुस तुम्हारे होठो को छूके सुनोगा हे राहूं भगवान के इलाश भगवान बेटी क्या बात है मुझे सर्फ दोश है मेरी गोद कभी नहीं भर सकती मा मैं बान जूँँ क्या क्या का मैं बान जूँँ मा मैंने रेवा के साथ अन्याय किया है उसे वापस बुलाना ही पड़ेगा मुझे माफ कर दो मा मैं आपके आशा के महल को तोड़ दी मैं आपके घर में छूला नहीं बना सकती मुझे खुछ कहा भी नहीं जाता और सहा भी नहीं जाता ऐसा मत के बदमा ऐसा मत के रेवा को घर से निकाल दिया है और तुझे सर्दोशे ये मेरा सुमा जानेगा तो उसके दिल को बहुत बड़ा सत्मा लगीगा बेटा वो मेरा लाड़ला बेटा और तू मेरी मर्जी से आई हुई बहु अब दो उपर वाला जो चाहता है वही होगा बेटा नौरात्री का पूजन शिवरात्री का अर्चन करते सब घर में ओं जयों जयों माजग दम्वेदस मीदस अवतार जय विजया दश्मी रावन रामर माया रावन मारामा ओं जयों जयों माजग दम्वेदस एका दर्शी ग्या राहा का त्यायनिका मा काम दुर्ग काली का शामा दुर्गा मा ओं जयों जयों माजग दम्वेदस मारामे बाला रुप बहु चरे अंबा पटुक भैरब सोहे, काल भैरब सोहे, तेरे है तुझ में, ओं जयों जयों माजक दंबे तेर है तुझ सारूप तू तारणी माता, मा तू तारणी माता, ब्रह्मा वेश्नु सदासिव गुण तेरे गाता ओं जयों जयों माजक दंबे चौदा में चौदा रुप चंडी चा मुंडा दया द्रेष्ट तुम डालूं चतुराई तुम दोमा सिह वाहिनि माता ओं जयों जयों माजक दंबे पूनब का कभभार असन मा करुणा असन लों मा करुणा वसेष्ट देव बखाने मारिकन देव बखाने गाए शुब कविता ओं जयों जयों माजक दंबे संबत सोलह जान सोलह तिथि भावे संबत सोलह प्रगटा लेनेने कीरे ओं जयों जयों माजक दंबे अबावती नगरी अरुपावती नगरी सोलह सहत जह सुहरे शमा करो गारी ओं जयों जयों माजक दंबे शिवशक्ती की आरती जोमन से गाए कहे शिवानत स्वामी सुख संपति पावे वो कैलाश जाए मां अंबा दुख हरती ओं जयों जयों माजक दंबे ओं जयों जयों माजक दंबे ओं जयों जयों माजक दंबे ओं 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 जयों माजक दंबे सूदेवी तो इमली खा रही है चल वापस दे मुझे तो खाने से मना कर रही हो और रेवा दीदी खा रही है उसको कुछ नहीं कहती आप हाँ क्या कहा तुने रेवा इमली खा रही है हाँ और मित्ती भी खा रही है हे माधी शक्ती तेरी दया अजी अजी सुनते हो क्या है रेवा पेट से है रेवा के पाप भारी है अरे पगी सोमा भाई अरे ओ सोमा भाई अरे आप इस तरफ वो बात यह है कि बस थोड़े दिन मैं ख़बर विजवाऊंगा जैसे ही पदमा की खुश खबरी आएगी मैं तुरंद खबर करूँगा क्या कह रहे हैं अरे खबर तो मैं लेके आया हूँ रेवा बेहन की रेवा की क्या कहा रेवा ने वो ठीक तो है न हो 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 पूरा बोलने तो दो रेवा बेहन रेवा बेहन के पाउं भारी है क्या कहा क्या कहा पगी अरे तुमने ऐसी खबर सुनाई कि दिल खुश हो गया कहा है रेवा वो तो अंबा जी पहुंच गई है पकी यह लोई नाम है रेवा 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 सच तुम्हारी मा अपनी मा महान है पर आप किसलिए वापस आ गए पदमा को मैंने वचन दिया था और आपको भी अब आप जाएए वापस लोट जाएए तुम्हें वापस जाने के लिए कह रहे हो अरे यह तो ऐसा समय है रेवा कि मुझे हर पल तुम्हारे साथ रहना चाहिए पर पदमा को भ दुख तूटा उसे देखकर मैं नास्तिक बन किया था पर तुम्हारी भक्ति के फल को देखकर जो पत्थर पिघलता नहीं था वो भी पिघल गया अगर आप वापस नहीं गए तो आपको मा अंबा की कसम मा की कसम यह क्या किया रेवा एक समय था जब मैं सिर्फ तुम्हार कासी बात मानता था पर आज मा की कसम को टाल नहीं सकता मैं जाओंगा जरूर जाओंगा आज ही जाओंगा रेवा तुम पदमा के लिए और हमारे कुटुम के लिए क्या नहीं कर रही हो आप मेरे देव मेरे भगवान है रेवा तुम मीरा हो सकती है पर मैं श्याम बेटी, खुश खबरी लाया हूँ क्या बाबु जी? मेरी दो बेटियां है एक रेवा और दूसरी पद्मा जैसे एक रत के दो पईये एक सिक्के के दो पहलू पद्मा, रेवा के पाउं भारी है हाँ, माता जी की कृपा सही ये दिन देखने को मिला है क्या कह रहे हैं, मुख्या जी आव सोमा दामा जी तो अंबा जी गए है वो रेवा को लेके ही आएंगे नहीं, रेवा नहीं आएगी रेवा को जितना मैं जानती हूँ उतना आप नहीं जानते उसने मुझे वचन दिया है कि जब मेरी गोद भरेगी वो तभी वापस आएगी वो अपने वचन को जिन्दिगी भर नहीं तोड़ेगी मा, हमें ही जाना पड़ेगा उसके पास रेवा एक बार आचल फिलाकर आई थी मेरे पास आज मुझे भी उसके पास जाकर भीक मांगनी पड़ेगी मा, उसके पास चलना चाहिए हाँ, हाँ, चलो रेवा, मैं जा रहा हूँ मा, रेवा बीटी, सुमा मा, मा, मा तुम्हें खुशकबरी दू हमें पता चल गया है रेवा, रेवा पदमा, मुझे तो पता ही था कि रेवा की गोद भरेगी ही मा, बाबी कितनी अच्छी है रेवा बेटी, बधाई हो बाबुजी, आप उदास क्यों हो? आपको तो खुश होना चाहिए अरे हमारे खानान की वंश बेल बढ़ेगी और आपको खुशी नहीं हुई हाँ बेटी, कहलाता तो हूँ गाउं का मुखिया पर इस घर में तो मैं एक बाप हो न बर वालों के सामने कन्या वालों का सर तो हमेशा जुका हुआ होता है बेटी बेटी, बेटी इससे अच्छा तो मैं तुझे कुवारी रखता तो ही ठीक होता बाबुजी अपनी बेटी का सुख देखने का स्वार तो हर माबाप में होता है और रेवा तो मेरी बहन है इसी के कारर तो मेरी शादी हुई है तो इसकी संताः मेरी संताः नहीं कहलाएगी अरे लेवा, तू दास क्यूं है? अरे ऐसे समय में तो उमंग और उत्सो होना चाहिए मुझे तो आज बहुत खुशी है ये तेरे त्याग की जीत है तेरी भक्ति का फल है आज तो हमारे कुटम के लिए बहुत आनन भरा दिन है जेवा, सुप तो दूसरों को सुखी रखने में मिलता है तूने ही सिखाया था ना? और तू खुदी उदास है मैं तुझे लेने आई हूँ वहाँ तेरा हक्ता है और रहेगा ना पदमा ना तेरे साथ ये अन्याई हुआ है अन्याई हो रहा है और वो भी मेरे कारण गो तेरी भरनी चाहिए थी पर तू चिंता मत कर मार्क सिर्फ अंबा मा ही दिखाएगी रिवा माने तेरी प्राक्ना सुनी है आज आज मैं सचमुच बहुत खुश हूँ रिवा घर चल उस घर में तेरा ही राच चलेगा पद्मा मैंने तेरे साथ अन्याई किया है मा ये क्या किया तुने तेरे कहने पर मैं पद्मा को ले आई और तेरे ही हाथ तो ये अन्याई रिवा वो सब जूट था ना जी ना ये तो अचन भंग जोठा विश्वास ये गोर अन्याई नहीं पद्मा ऐसा गोर अन्याई मैं नहीं होने दूँगी नहीं नहीं मा रेवा रेवा बिद्वी इयुईत ये दो आई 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 मुझ मुझ मुझ... मा मा अम्बा मा तू जगत जन्नी है मेरी रिदय में श्रद्धा और भक्ति के अखन जोच जलाई और उसी के आस्रे में अपनी संसर की गाड़ी चला रही थी तेरे कहने से मैंने उनकी शादी पद्मा के साथ करवा दी कि मेरे कुल में दिपक प्रक्ते और उसके बदले में ये मा मैंने मांगी थी पद्मा की गोद भर जाए और तू ने मेरी उदर में दिया जला के अपने ब मा तुन्हें वर्दान दिया था या अभी शाप रेवा रेवा बेटी रेवा दर्वाजक रेवा बेटी ये बोल चुके जो मानवी तो जादा तुक्ना सा year पर बोल चुके जो जग जन ने तो सत भी उसका शर्माई डेवा बेटी रेवा धर बेटी रेवा दर्वाजक रेवा رेवा ये मेरी कामपर वाली मातारे तो चुप क्यों है बोल कौन भरोसा तेरा रखेगा जब उल्टे होंगे बोल रवा बेटि रवा बेटि दर्वा खो लो बेटि कि रखो मात पूरी लाज नहीं तो तेरी आंगान में शेश चड़ाओ आज मेरे शेश चड़ाओ आज ये मेरे शीश चड़ाओ आज रेवा, रेवा, रुख जाओ श्रद्धा की पवित्र धारा में स्नान करके पवित्र बना रेवा का पुन्या संसारियों के सपर्ष से मेला हो जाएगा पर मैं इतना कहूंगी कि विधी के लेख को देवी देवता भी नहीं मिटा सकते रेवा की सची भक्ती के प्रताप से तुम्हें संतान सुख अवश्य मिलेगा रेवा के अंदर विक्सित गर्भ रेवा सहित पद्मा के गर्भ में प्रवेश करेगा श्रद्धा, भक्ती और त्याक से प्राप्त किये इस महापुन्य के फल को ग्रहन करो और सुखी रहो तथास्तू रेवा पद्मा रेवा पद्मा रेवा रेवा रेुमा